हम आज पढ़ेंगे Types of Simple Sentence तो Types of Simple Sentence के पहले हम यह जानेंगे कि Sentence क्या होता है तो Sentence का Definition मैंने पहले दिया हूँ कि Group of Words that Makes Complete Sense इजे Sentence तो उसके बाद जाना है कि Simple Sentence क्या होता है तो Simple Sentence के बारे मैंने पहले वीडियो में समझाया हूँ कि Sentence तीन तरह का होता है Simple, Compound और Complex Simple क्या होता है कि कोही भी Sentence अगर खुद का Subject है और खुद का भर्व है और एक Complete Sense देता है सेंटेंस के प्रकार भेद क्या है उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले देखना है कि Simple Sentence कितने प्रकार के होते हैं Number 1 Declarative Sentence Number 2 Integrative Sentence Number 3 Imperative Sentence Number 4 Exclamatory Sentence तो इन चार प्रकार के Sentence में से हम एक एक करके Discussion करेंगे एक Declarative Sentence क्या होता है देखे Declarative Sentence is a Statement that declares something और tells information about something क्या करता है वो यह sentence एक Statement होता है जो कुछ भी हमें declare करता है और किसी चीज के बारे में किसी के बारे में हमें वो information देता है अगर कोई sentence अगर किसी चीज के बारे में हमें कोई Statement देता है कोई information देता है उसे हम कहते है Declarative Sentence यह वो sentence किसी चीज के बारे में declare करता है कि वो चीज ऐसा ही है जैसे एक्जामपूल में दिया गया है रमेश हैज डौन हीज होमवर्क रमेश हैज डौन हीज होमवर्क रमेश उसका होमवर्क कर चुका है वो यह sentence हमें यह information देता है कि रमेश उसका काम अलरड़ी कर चुका है second example दे रहा है वो he teaches me English वो मुझे English पढ़ाता है यह sentence हमें यह information देता है कि वो हमें English पढ़ाता है ओके यह दोनों sentence में subject हमें कोही न कोही information देता है किसी चीज के बारे मां वो डिक्लार करता है इसलिए इसको बोलते है declarative sentence फिर उसके बाद पढ़ेंग हम अपना interrogative sentence अब देखते हैं interrogative sentence क्या होता है interrogative sentence यह sentence that asks questions about something or somebody is called an interrogative sentence यानि कोही भी sentence अगर किसी चीज के बारे में या किसी के बारे में अगर हमें वो सवाल पूशता है तो उससे हम कहते है interrogative sentence यानि interrogative sentence का दूसरा नाम होता है question wise sentence जैसे example दिया गया है कहां तुम जा रहे हो यह हमसे सवाल पूश रहा है कि आप कहां जाते हो इसका नाम होता है question marks तो कोही भी sentence अगर किसी से कुछ सवाल पूश रहा है और वो and होता है question marks से तो उसे हम कहते है interrogative sentence उसकी बाद हम पढ़ेंगे imperative sentence imperative sentence क्या होता है imperative sentence the sentence that tells someone to do something okay to do something it's called imperative sentence यानि किसी से कुछ करवाने के लिए जैसे लिप इस प्लेस immediately के जितना जल्द हो इस जगा छोड़ दीजी तो यह जो sentence हमको बता रहा है के जितना जल्द हो इस जगा छोड़ दीजी यह वाला जो sentence है इसे हम कहते है order यहां मैं लिखा हूँ order दूसरा यह होता है always keep your surrounding clean हमेशा अपना जो आसपास का जो परिबेस है surrounding है उसे अब साब रखिए यह क्या होता है एक advice यह क्या है advice यह रहा order यह रहा advice और तिसरा एक्जाम बोल दे रहा हूँ please bring me a glass of water मेरे लिए एक glass पानी लेकर आईए यह जो मैं उसको पानी मांगा यह वाला sentence एक हो गया request एक बात को गौर कीजे यह जो भी sentence मैं यहां लिखा हूँ यहां देखे subject silent है subject silent है यानि जब मैं किसी को कुछ command दे रहा हूँ जब मैं किसी को कुछ request कर रहा हूँ तो मैं उसे indicate कर रहा हूँ तो इसलिए हाँ पर subject you subject you यहां silent रहता है ओके clear उसके बाद हम पढ़ेंगे exclamatory sentence आप देखे एक्सक्लामेटरी sentence ओके exclamatory sentence क्या होता है यह sentence that makes surprise with sudden feeling of anger okay sudden feeling of anger sad happiness admiration say अगर sudden अपना जो एक feeling जाहर करता है वो चाहे वो दूख हो चाहे वो खुसी हो चाहे कोई प्रसंसा हो या कोई गुसा हो यह जो हठा साहिस सग अपना feelings जाहर करता है तो उसे हम कहते हैं exclamatory sentence यह जो sentence है यह आपका start होता है what से और how से और यह sentence end होता है exclamation mark से यहां मैं लिखा हूँ it ends with a exclamation mark यह रहा आपका exclamation mark देखते हैं इसका example क्या होता है जैसे how selfies you are देखे कितना खुदगर्ज है अगर किसी लड़के के बारे में उसका behavior देखा देखने बाद तो उसे मैं बताऊँगा how selfies you are तुम कितना खुदगर्ज हो तो यानि मैं अपना दुख उसे जाहिर किया कि देखे तुम कितना खुदगर्ज हो ओके यह sentence start होँ देखे कैसे how से ओके and किस से होँ एक्सक्लामेसन mark से ओके और दिखे एक sentence है यह जो कितना प्यारा सा आवाज उसका है यह जो मैंने बताया यह sentence दिखे start होँ कहां से what से and कहां होँ exclamation mark से what is sweet voice कितना प्यारा आवाज उसका है यह मैंने अपना खुशी और उसको प्रसं समय किया उसका गाना सुनने के बाद मैंने उसको हटा तेक प्रसंस है किया कितना प्यारा आवाज उसका है तो इस तरह का sentence को हम कहते हैं exclamatory sentence ओके यह रहा types of simple sentence और sentence के प्रकारभेत के बारे में मैंने पहले विडियो में समझा चुका हूँ और उसका link मैंने description box में डाल दिया हूँ